दोस्तों मैं खड़ा हूँ अलीगड़ में हरीज भईया के पास तो भईया क्या हल चाल है बढ़िया सर भईया आप अपनी काड़ पर क्या क्या चीज़ करते हो मेरी काड़ी की स्पेशलिटी मिलेगी आपको रगड़ा पेटी और वड़ा पाओ स्प्रिंग रॉल चैनीज मे अगर किसी को आना हो तो एड्रेस क्या है एड्रेस विया आपका नियर गोपाल बगीची बजलीघर सास्निगेट जैसा कि आप देख सकते हैं नया स्टाइट अप इसको सिर्फ नौ महीने हुए है और इन भईया का नाम रखा है लहर और यह देख सकते हैं रिक्सा पर भई ना रखा है तो यह दो हल ग्ला और साथ में लग वाते हैं बड़ा पा लेए अं अपने ले 2 में यह तपने बंबय में और जगें टेफ हम क्या करते हैं हम पिट्टी को भी सेखते हैं बिल्कुल सर्दी का टाय में आदमी गरम आइटम मांगता है तो इसको भी हम इसे शेक्ट और अपना रिफाइंड और यूज कर रहे हैं तो अपना बढ़ा पाव होता है उसका प्राइस कितना होता है अधि अधिया बर्गर भी 30 रूपी और ब सब्सक्राइब के लिए फ्लेवर के लिए अगर बंबई वाला ड्राइच पसंद करते हैं कि हरी चट्नी आ गई इस इस हरी चट्नी को घर पर ही बनाते हैं यह धनिया मिर्ची अध्रक और खटाई वगरा इमली वगरा मिला कर इसको खटी थोड़ा सा और स्पाइसी बनाए बंबई ड्राइच ट्नी इसमें कई सारे फ्लेवर्स मिले हुए हैं जैसे के मुफली हो गया नारियल हो गया तड़ी पत्ता हो गया और थोड़े अपने मसाले गरम मसाले वगरा इसको एड़ करके हम बनाते हैं यह भी आ गया पाव का वड़ा इसमें हम थोड़ा से अब थोड़ा तेल गरम नहीं है तो इसको फरक तो नहीं पड़ता इससे बेशन का फरक पड़ता और कोई खास परक नहीं पड़ता अच्छा तेवर में कोई ज्यादा प्रक नहीं है यह आगया उपर सहरा दनिया और इसको अब बढ़ा पाव तयार हो गया जैसा आप जैसा कि मंबई की स्पैशलीटी है वड़ा पाव में जब तक हरी मिशना हो तब तक उसका मज़ा नहीं आता है बिल्कुल थोड़ी से हमें इसमें क्रीम भी रखते हैं क्रीम के साथ हरी चट्म बहुत बढ़ी है कि किसी को ज्यादा स्पाइसी लगे तो क्रीम तो भी है इस हुआ और और सूत में क्रीम दिए है क्रीम से करता है किो मैं स्पैशी कम खा दा रहाए ओ है हुआ uży है कि इनका बड़ा पाव है जब काफी टेस्टी है फोटी तोड़ा से स्पैशी भी है ने बढ़ पाव हुए सटेशी हुटा हुटिरों